गुद मॉर्निक दियर स्टुदेंट्स, आएम इता पटल फॉम क्यापिटा मॉडन स्कूल मीत्रो, आज हम सब्जेक्ट हिंदी फोट क्लास में चेप्टर नमबर वन, वर्णा माला यहीं, स्वर्ण तो उसमें पढ़िये और समझें तो मीत्रो, हम ने इसी सब्जेक्ट में एक से पाइंटर चेप्टर कॉप्रिक कर दिये हैं तो आज हम फिर से एक बार रिंजन करते हैं तो चेप्टर नमबर वन का हम रिंजन करते हैं तो आपको अपनी टेक्स बुक में चेप्टर नमबर वन निकालना है तो मीत्रो ये चैप्टर नमबर वन है वनवला यानि श्वर उसमें पढ़ दिये और श्रमजे तो पेज नमबर है त्री तो पहला स्वर कौन सा है तो पहला स्वर है अ कौन सा है अ इसके बाद आ ई उ उ तो मीत्रो आपका अभी मेरे साथ बोलना है तो फिर से एक बार बोलते है तो पहला स्वर है आ, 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 आ तो ये हमारे श्वर हुआ, क्या हुआ ये श्वर, तो कितना स्वर है वो हम counting करते हैं, एक, डो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारा, बारा और तेरा, तो ये तेरा स्वर है, तो इस स्वर को हम सब्दा के साथ देखते हैं, कौन से, किसके साथ देखते ह सब्दा के साथ, तो पहला स्वर है अ, तो अ से अजगर, तो आपको भी मेरे साथ बोलना है, अ से अजगर, तो आपको इस तित्र में क्या दिख रहा है, तो ये अजगर है, क्या है, अजगर, तो अ से अजगर, आ से आम, तो आप इस तित्र में देख सकते हो, ये क्या है, आम तो, आ से आम, इ, इसे इमारत, इसे इमारत, तो आप इस इत्र में देख सकते हो, ये क्या है, तो ये इमारत, इ, इसे इक, मित्रो आपका भी मेरे साथ बोलना है, इसे इक, तो इस इत्र में देख सकते हो, आप क्या है ये, इक, उ, उ से उल्लू, उ से उल्लू, तो आपक इस इत्र में डेखे, uciones, नेक्स्थ, उ, उ से उन, तो आप इस इत्र में डेखे, यह क्या है, तो यह उन है, क्या है, उन, next, ru, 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 si, ru, si, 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 si अउसे ओखली तो आप लोग इस इत्र में देख सकते हो तो यह क्या है ओखली अउसे ओवरत तो आप लोग इस इत्र में देख सकते हो तो क्या है यह ओवरत अब नेक्स अम अम से अंगूर अम से अंगूर तो यहां आप इत्र में देख सकते हो क्या है यह अंगूर अब नेक अहा, अहा से नमहा तो आप लोग इसी तरह में देख सकते हो कि ये लड़कार और लड़की नमस्कार कर रहे अब इन स्वरों को हम इंग्लिस स्पैलिंग के साथ देखते हो यानि की अजगर तो इसे क्या कहिते है इंग्लिस में क्या कहिते है पैठोन क्या कहिते है पैथोन तो इसकी स्पेलिंग क्या है P-A-T-H-O-N क्या है P-Y-T-H-O-N अब नेफ्स देखते है आम तो आम की क्या स्पेलिंग है M-A-N-G-O M-A-N-G-O यानि की मैंगो क्या बोलते हैं मैंगो अब नेफ्स इमारत इमारत यानि बिल्डिंग B-U-I-L-D-I-N-G B-U-I-L-D-I-N-G यानि इमारत यानि की बिल्डिंग अब नेफ्स इख इख यानि शुगर केन क्या होता है इख यानि शुगर केन S-U-J-A-R-C-A-N-E S-U-G-A-R-K-A-N-E अब नेफ्स उल्लू O-W-L क्या स्पेलिंग है उसकी O-W-L उन उनकी क्या स्पेलिंग है इसके इंग्लिस में क्या कहते है वूल W-O-L W-O-L तो उनको इंग्लिस में वूल कहते है अब नेफ्स रूशी तो रूशी को इंग्लिस में क्या कहते है सेज क्या कहते है Shed S-A-G-E क्या spelling है उसकी S-A-G-E A-D तो E-D को क्या कहते है इंग्लिश में Hill क्या कहते है Hill H-E-L इसकी spelling क्या है H-E-L A A-N-A तो A-N-A को क्या कहते है इंग्लिश में तो Spectacle तो S-P-E-C-T-A-C-L-E-S S-P-E-C-T-A-C-L-E-S Next Oakley Oakley को इंग्लिश में क्या कहते है Mortar क्या कहते है Mortar M-O-R-T-A-R Mortar औरत यानि की Woman तो W-O-M-A-N W-O-M-A-N औरत यानि की Woman तो औरत को इंग्लिश में क्या कहते है Woman अंगुर अंगुर को यानि की Grabs तो अंगुर को इंग्लिश में क्या कहते है Grabs G-R-A-P-E-S G-R-A-P-E-S तो यह है Grabs अब Next अंग्लिश में अंग्लिश में नमसकार तो उसकी Spelling क्या है N-A-M-A-S-K-A-R N-A-M-A-S-K-A-R तो यह हुआ हमारा स्वर अब Next नीचे देखते हैं पढ़िए तो आपको भी मेरे साथ बोलना है तो पहला कौन सा है अ-A-E-E-E यह हुआ हमारा स्वर तो आपको मित्रों इस स्वरों में समझ में आ गया होगा अब page number next पढ़िये अनुरेखन कीजिये और लिखिये तो आपको अपने textbook में page number 4 निकालना है तो यहां औ से अहतक स्वर दिये गए है क्या औ से अहतक स्वर दिये गए है तो आपको यहां जो dot dot वाली रेखा दी गई है उसमें आपको मेरे साथ गुटना है यानि ट्रेश करना है तो इस तरह आपको मेरे साथ करना है जो आपको तो यहाँ पहले डॉट डॉट वाली रिखा दी गई है उसमें आपको ट्रेश करना है तो मेरे साथ करिए इस तरह आपको करना है और इस बॉक्स में खुट से लिखना है कि आ तो इस तरह आपको इन सभी स्वरों को करना है तो यहाँ वन टू थ्री तो थ्री लाइन में जो डॉट डॉट वाली रिखा दी गई है क्या जो थ्री लाइन है उसमें डॉट डॉट वाली रिखा दी गई है तो उसको आपको ट्रेस करनी है क्या करनी है त्रेस करनी है और यह जो ब्लेंक परी जगा दी गई है तो इस तरह आपको खुड से लिखना है क्या करना है खुड से लिखना है तो आपको ये अ से अ तक समझ में आ गया होगा अब नेक स्वाध्याई तो question number one अंग्रेजी और हिंदी वर्णों के सही जोड़े मिला ये तो यहां अंग्रेजी और हिंदी वर्णों दिये गए है क्या अंग्रेजी और हिंदी तो उसको आपको सही जोड़े मिलाने है तो पहला है अ और ब तो पहला कंसा है वर्णों अ इंग्लिस में डूसरा आई तीसरा डबल ए और चौठा यू तो ए ए के साथ क्या आएगा अ क्या आएगा आएगा आई तो इस तरह आपको जोइंट करना है अब नेक सेकन तो अब यह देखते हैं पहला और ब तो पहला है डबल ओ कौनसा है डबल ओ ए ए आई आर यू ए उ रूई ए तो डबल ओ के साथ उ आएगा क्या आएगा उ ए के साथ ए ए आई के साथ ए आर यू के साथ री तो इस तरह आपको ये मैचिंग करना है तो अंग्रेजी और हिंदी वर्णों में आपको समझ में आ गया होगा तो यहाँ अंग्रेजी वर्णों दिये गए तो आपको हिंदी वर्णों के साथ सही जोड़े मिलानी है अब नेक्स लिखना है, तो पहला है A, कौन सा है A, तो यहां क्या लिखना है आपको A, क्या हैगा, A, U, U के साथ U, A, I, इसके साथ A, डबल A यानी A, डबल O यानी U, O यानी O, I यानी E, R, U यानी R, A, U यानी A, डबल E यानी E, X यानी A, A, M यानी अंगह, तो मित्रो, आपको Question No.1 और Question No.2 में समझ में आ गया होगा, तो आपको यह स्वध्याई अपनी Tax Book में भी Complete करना है, और Notebook में भी One Time कर से लिखना है, तो मित्रो मैं आपसे यह असा अव्यंक्त करती हूँ, कि आपको Unit No.1 वर्णमाला यानी की स्व़र में समझ में आ गया होगा, ठैंक यू,